सभी को जय श्री कृष्णा, जय श्री राम। तो आज रामायण की एक छोटा सा वृत्तांत सुनाते हैं। रामायण में तो हर एक पात्र, हर एक मतलब लाइन में आपके जीवन जीने का कि कैसे जीवन जिएं, कैसे परिवार के साथ साथ रहें, वो सब बताया गया है। तो ये वृत्तांत है तब का जब राम वनवास हो चुका था और भरत जी आ चुके थे राम जी से मिलके। और और ये वृत्तांत है माता कौशल्या और श्रुति कीर्ति का। तो सुनिए और शत्रुघ्न जी का बहुत ही मर्मस्पर्शी, बहुत ही दर्द भरा वृत्तांत है। आंसुओं को ज़रूर रोक के रखिएगा। तो एक रात की बात है, माता कौशल्या जी को सोने में अपने छत के ऊपर किसी के चलने की आहट सुनाई दी। तो नींद खुल गई उनकी। उन्होंने पूछा कौन है? तो मालूम पड़ा श्रुति कीर्ति जी हैं। श्रुति कीर्ति जी कौन है? शत्रुघ्न जी की पत्नी है, सबसे छोटी। माता कौशल्या जी ने उन्हें नीचे बुलाया। श्रुति कीर्ति जी आई और चरणों में प्रणाम कर खड़ी हो गई। कितना कायदा था, कितना प्यार था। माता कौशल्या जी ने पूछा, श्रुति इतनी रात को अकेली छत पर क्या कर रही हो बेटी? क्या नींद नहीं आ रही है? शत्रुघ्न कहाँ है? माता कौशल्या को कुछ भी नहीं पता है कि क्या हो रहा है, शत्रुघ्न कहाँ है, कुछ भी नहीं पता। तो श्रुति कीर्ति की आंखें भर आईं और माँ की छाती से लिपट जाती हैं और गोद में सिमट जाती हैं और गोद में लेटी लेटी बोलती हैं, माँ उन्हें तो देखे हुए तेरह वर्ष हो गए हैं। मतलब जब से राम जी गए हुए थे, जब से भरत जी वापस आए हैं, तब से राम ये जो शत्रुघ्न हैं वो घर पर नहीं थे, वो महल में नहीं थे, वो बाहर चले गए थे। तो उनको तो पता ही नहीं था। उन्होंने कहा ओहो, कौशल्या जी का हृदय कांप गया, झटपटा उठी हूँ दर्द की वजह से, क्योंकि जब से राम गए हुए थे ना तब से सब अपने आप, किसी को किसी की सुध ही नहीं थी। तुरंत आवाज़ लगाई सेवकों को, सेवक दौड़े चले आए और आधी रात में पालकी में बैठ के माता कौशल्या निकल गई शत्रुघ्न को खोजने के लिए। तो आपको पता है, आप सबको मालूम है कि शत्रुघ्न कहाँ मिले। तो शत्रुघ्न की जब खोज होती है, माता कौशल्या जब खोजने निकलती हैं अपने सेवकों के साथ, तो शत्रुघ्न मिलते हैं अयोध्या जी के जिस दरवाजे के बाहर भरत जी नंदी ग्राम में तपस्या कर रहे हैं।
उसी दरवाजे के भीतर एक पत्थर की शिला में उसी शिला पर अपनी बाह का तकिया बनाए हुए लेटे हुए हैं। जैसे ही माँ देखती हैं तो देख के रह जाती हैं शत्रुघ्न को, और माँ सिराहने बैठ गई। बालों में हाथ फिराया तो शत्रुघ्न की एकदम से आंखें खुली और एकदम से बोले माँ, और चरणों में गिर गए कि माँ आप इतनी रात में आप क्यों कष्ट की, आप मुझे बुला लिया होता। माँ ने कहा शत्रुघ्न यहाँ क्यों? तो शत्रुघ्न की रुलाई छूट गई, वो रोने लगी, फूट फूट कर रोने लगे, बहुत रोए और बोलते हैं माँ भैया राम जी पिताजी की आज्ञा से वन चले गए, भैया लक्ष्मण जी उनके पीछे चले गए, भैया भरत जी नंदीग्राम में हैं। क्या ये महल, ये रथ, ये राशि वस्त्र, ये ऐश और आराम सब विधाता ने मेरे लिए ही रचे थे, मेरे लिए ही बनाए हैं क्या? माँ आप बताओ। माता कौशल्या जी क्या बोलती? माता कौशल्या जी निरुत्तर हो गई, उनके पास कोई उत्तर नहीं, क्या बोलती वो, देखती रह गई। तो सोचिए आप, क्या है ये राम कथा, कितना प्यार है एक दूसरों के बीच में, कितना प्यार है, अटूट प्रेम। यही सिखाता है जीवन में कि रिश्ते कैसे होना चाहिए। रामायण भोग की नहीं त्याग की कथा है। यहाँ त्याग की ही प्रतियोगिता चल रही है और सभी प्रथम हैं, कोई पीछे नहीं रहा है, कोई भी भाई, सब एक से बढ़कर एक त्याग किया है। चारों भाइयों का प्रेम और त्याग एक दूसरे के प्रति अद्भुत है, अभिनव और अलौकिक है। रामायण जीवन जीने की सबसे उत्तम शिक्षा देती है। भगवान राम को चौदह वर्ष का वनवास हुआ तो उनकी पत्नी सीता मैया ने भी सहर्ष वनवास स्वीकार कर लिया, परंतु बचपन से ही बड़े भाई की सेवा में रहने वाले लक्ष्मण जी कैसे राम जी से दूर हो जाते। माता सुमित्रा से तो उन्होंने आज्ञा ले ली थी वन जाने की, परंतु जब पत्नी उर्मिला के कक्ष की ओर बढ़ रहे थे तो सोच रहे थे कि माँ ने तो आज्ञा दे दी, परंतु उर्मिला को कैसे समझाऊंगा, क्या बोलूँगा उनसे। यही सोच विचार करके लक्ष्मण जी जैसे ही अपने कक्ष में पहुँचे तो देखा कि उर्मिला जी आरती का थाल लेकर खड़ी थी और आरती उतार कर उनको खुशी खुशी विदा की। तो ऐसी है रामायण में हर एक पात्र, हर एक लाइन से आपको जीवन जीने का अनुभव मिलेगा कि कैसे जीवन जीना चाहिए और कैसे रिश्तों को निभाना चाहिए, जो कि आज के टाइम पे ख़त्म होता जा रहा है। तो आप भी रामायण से कुछ सीखिए और अपने जीवन को, अपने घर को स्वर्ग के जैसे बनाइए, खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, खुद भी रहिए और दूसरों को भी रखिए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए।